आज हम समझेंगे बई प्रूप स्ट्रेस क्या होती है इंजिरिग में सभी ना पढ़ाए कि प्रूप स्ट्रेस क्या होती है तो यहां पर हमें एक डियाग्राम दिखाई दे रहा है इसे बोलते हैं मिलत तो यहां पर देखो बात कौन सी पॉइंट करने वाली यहां पर जो यह-पॉइंट सी है इसको बोलते हैं यीलड पॉइंट लोर एड पॉइंट और इसके corresponding में जो stress आती है हमारे पास उस stress को बोलते हैं yield stress और design stress तो mild steel test करने के बाद यह जो कर भाई इसमें तो हमें clearly पता चल जाता है कि भाई हमें कौन सा point है yield point ठीक है लेकिन क्या होता है in case of aluminium copper और silver यह भी तो इसमें हमें clearly known नहीं है कि yield point कौन सा है जिसके corresponding में हम yield stress ले तो ऐसे case में हम जो design stress निकालते हैं वो design stress निकालते हैं offset method से offset method से इसका मतलब क्या है हम क्या गरते हैं यह जो strain x-axis पे strain जो है हमारी यहां पर हम 0.2% 0.2% permanent strain माल लेते हैं यहां तक क्या माल लेते हैं permanent strain माल लेते हैं और यहां एक point लगा लेते हैं इस point के बाद जो यह initial stage पर इस कर्व का जो एंगल है ठीक है इसी एंगल पर एक straight line ड्रॉ करते हैं एक straight line ड्रॉ करते हैं और जहां पर यह straight line इस stress strain कर्व को cut करती है उस point को बोलते हैं proof point जहां पर यह वाली लाइन जो हमने 0.2% strain वाली लाइन पर cut किया और यहां पर एक offset डिया जो की parallel है initial condition of this curve यानि कि यह angle और यह angle दोनों angle बराबर हैं और यह हम एक straight line लेके गए हैं यह straight line जहां पर intersect करती है इस curve को उस point को बोलते हैं proof point और इस proof point के corresponding जो stress की value आती है उसे हम बोलते है yield stress और proof stress इस stress को बोलते हैं proof stress तो ऐसे materials जिन में yield point clearly defined नहीं होता उन वाले materials में stress strain diagram में design stress निकाल ले के लिए हम proof point define करते हैं offset method से offset लेते हैं 0.2% पर important है यह exam point of view से offset के निकले लेते हैं 0.2% का ठीक है strain वाली axis पर और इस point जहां एक straight line ड्रो गरते हैं जो की parallel है इस curve के initial point के यह angle यह angle दोनों बराबर हैं ठीक है okay thank you